Hello and welcome to learn mass communication, myself Priyanka. Guys, इस वीडियो में हम रेडियो की हिस्ट्री को काफ़ी शानदार तरीके से जानेंगे। रेडियो का विकास कैसे हुआ, भारत में रेडियो कब शुरू हुआ और अब रेडियो की पूरी दुनिया में क्या स्थिति है, ये सब हम पूरी जानकारी को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। How radio come into existence, radio का प्रारंभिक विकास किस तरीके से हुआ। Radio was invented in nineteen century. Guglielmo Marconi started radio broadcasting in 1896 with the invention of first wireless telegraph link. Radio का आविष्कार 19वीं शताब्दी में हुआ था। एक इटली के इंजीनियर थे गुग्लियो मार्कोनी, जिन्होंने रेडियो टेलीग्राफी के जरिए 1896 में पहला संदेश प्रसारित किया था। It took 10 years since then for the first demonstration of radio broadcasting to establish, but it was hard to distinguish words from music. इसको 10 साल लग गए थे एक मनुष्य की आवाज़ सुनाई करने के लिए रेडियो पर, गाने के अलावा एक हम आपस में बात, मतलब हमारे जो ह्यूमन बींग्स है उसकी आवाज़ कैसे सुनाई दे, इस काम को करने के लिए कम से कम इस खोज को करने के लिए 10 साल लग गए थे 1896 से, नाइनटीन सेंचुरी से। तो another successful demonstration took place from Eiffel Tower in Paris in 1908। जो रेडियो पर मनुष्य की आवाज़ पहली बार 1908 में सुनाई दी थी एफिल टावर पेरिस से। A New York station transmitted the first radio news bulletin in 1916 on the occasion of the election US president. ये जो न्यूयॉर्क स्टेशन था, उन्होंने जो 1960 में सार्वजनिक तौर पर जो संयुक्त राष्ट्र में राष्ट्रपति चुनाव जो हुए थे उसके परिणाम की रिपोर्ट रेडियो पर प्रसारित की गई थी। फिर by 1927 broadcasting services were started as a major medium of information. Means 1927 से, या यूँ कहें कि 1920 के बाद से अमेरिका और ब्रिटेन के अलावा विश्व के कई देशों में रेडियो ने धूम मचा दी थी। अब बात करें रेडियो ब्रॉडकास्टिंग इन इंडिया की, <coughs> तो रेडियो ब्रॉडकास्टिंग इन इंडिया मतलब भारत में रेडियो की ब्रॉडकास्टिंग कैसे शुरू हुई थी। It began as a private venture in 1923 and 1924 when three radio clubs were established in Bombay, Calcutta and Madras, जिसे हम अब चेन्नई के नाम से बुलाते हैं। तो रेडियो में जो प्रसारण था, जो रेडियो का प्रसारण का इतिहास है, वैसे तो उसे 1926 से कहा जाता है कि शुरू हुआ था, और वैसे कुछ लोग इसे 1923, 1924 से मानते हैं कि it's a private venture 1923 and 1924 के बीच में ये शुरू हो गया था। कैसे हुआ था? जब कलकत्ता, बम्बई और मद्रास, जिसे अब हम चेन्नई बोलते हैं, में व्यक्तिगत रेडियो क्लब स्थापित किए गए थे।
उसके बाद से क्या हुआ था कि रेडियो का विकास होना भारत में शुरू हुआ था। The radio club broadcast the first radio programme in India in June 1923। तो जो रेडियो क्लब स्थापित किए गए थे इन तीन जगहों पर, उन्होंने क्या किया, अपना फर्स्ट रेडियो प्रोग्राम भारत में प्रसारित किया। कब किया? जून 1923 में। The daily broadcast of 2 to 3 hours consisted mainly of music and talk. ये जो डेली ब्रॉडकास्ट होता, होता था 2 से 3 घंटे का, उसमें या तो आपको गाने सुनाए जाते थे या कुछ बातचीत की जाती थी। These stations had to close down in 1927 for lack of sufficient financial support. लेकिन 1927 में इन स्टेशंस को बंद कर दिया गया क्योंकि उन्हें उतना फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं मिला, उतना पैसा नहीं मिल पाया जिस तरीके से वो भारत में विकास कर सके, इसलिए 1927 में इसे बंद कर दिया गया। It was followed by setting up a broadcasting service that become that began broadcasting in India in 23rd July 1927 on an experimental basis at Bombay and a month later at Calcutta under an agreement between the government of India and a private company called the Indian Broadcasting Company Limited. उसके बाद क्या हुआ, <clears throat> जब ये चैनल्स बंद कर दिए गए तो इन क्लबों के जो व्यवसाय थे उन्होंने एक प्रसारण कंपनी का गठन कर रेडियो की निजी प्रसारण सेवा का शुरुआत की। 1926 में सरकार ने जो ये कंपनी गठित की थी, उस कंपनी ने इस कंपनी को देश में एक निजी प्रसारण करने की सेवा स्थापित की, उसके लिए लाइसेंस प्रदान किया। इस कंपनी की ओर से जो रेडियो का पहला प्रसारण था वो 23 जुलाई 1927 को बम्बई से हुआ और इस, इसे प्रसारित करने वाली कंपनी का जो नाम था वो था इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी। उस समय जो वॉइसराय थे वो थे लॉर्ड इरविन, उनका कार्यकाल चल रहा था जिस टाइम पे ये, अ, ब्रॉडकास्टिंग कंपनी से ये जो पहला प्रसारण हुआ था उस टाइम पे हमारे जो वॉइसरॉय थे भारत में वो कौन थे? लॉर्ड इरविन। और कलकत्ता केंद्र का उद्घाटन बंगल, बंगला समाचार बुलेटिन के साथ 26 अगस्त 1927 को हुआ था। इस तरीके से ये हुआ था। Since then broadcasting in India has remained under government control. और उसके बाद से जो उतना भी रेडियो पे प्रसारण होने लगा वो गवर्नमेंट के अंडर, गवर्नमेंट के कंट्रोल में रहने लगा। फिर in 1936 a radio station has commissioned in Delhi. फिर 1936 में दिल्ली में एक रेडियो स्टेशन, अ, शुरू किया गया। In the same year the Indian Broadcasting Service was renamed All India Radio AIR and a new signature tune was added. और 1936 में ही जो इंडियन ब्रॉडकास्टिंग सर्विस जो स्टार्टिंग में शुरू की गई थी, जब जितने भी रेडियो क्लब्स थे वो बंद हो गए थे, उसके बाद जो सरकार ने अपनी इंडियन ब्रॉडकास्टिंग सर्विस शुरू करी थी उसका उन्होंने 1936 में नाम बदलकर ऑल इंडिया रेडियो AIR कर दिया, जिसे हम आकाशवाणी के नाम से भी जानते हैं। और इसमें एक सिग्नेचर ट्यून ऐड कर दी, जिसमें आपने सुनी होगी कि, अ, आप सुन रहे हैं आकाशवाणी रेडियो AIR, इस तरीके से जो एक सिग्नेचर ट्यून होती है वो उसमें ऐड कर दी गई। तो Delhi station become the nucleus of broadcasting at the national level. जो दिल्ली में स्टेशन हुआ था उस वो एक तरीके से न्यूक्लियस बोल सकते हैं, मतलब एक सेंटर बन गया जहाँ से पूरे नेशनल लेवल पे, मतलब पूरे भारत की जो जितनी भी वो है, क्या कहें उसकी खबरें थी, बातचीत थी, हर लैंग्वेज में वहाँ से जाने लगी, हर तरीके का बुलेटिन वहाँ से निकलने लगा जो रेडियो का दिल्ली स्टेशन था वहाँ से। All India Radio has come a long way since June 1936 और जून 1936 के बाद से ऑल इंडिया Radio बहुत तरक्की करी और अपना काफ़ी पहचान बनाई, लोग उसको जानने लगे, लोगों हर अधिकतर हर किसी के घर में रेडियो पहुँच चुका था। When India became independent, the AIR network had only six stations at Delhi, Bombay, Calcutta, Madras, Lucknow and Tiruchirappalli with 18 transmitter. जब हमारा भारत को स्वतंत्रता मिली थी तो <clears throat> जो हमारा एआईआर नेटवर्क था उसके सिर्फ सिक्स स्टेशंस थे। एक था दिल्ली में, बॉम्बे में, कलकत्ता में, मद्रास में, लखनऊ में और तिरुचिरापल्ली में, जिसमें 18 ट्रांसमीटर थे, six on the medium wave and remaining on the short wave. ये टेक्निकल होता है कि उसकी एक वेव्स होती हैं कि किस तरीके से, किस सिग्नल से जो है रेडियो में ट्रांसमिशन होगा। तो जो सिक्स थे वो तो मीडियम वेव के थे, लेकिन जो बाकी के रिमेनिंग थे वो मतलब जितने ट्वेल्व ट्रांसमीटर जो आपके बचे थे वो कितने थे, वो शॉर्ट वेव के थे। Radio radio listening on medium wave was confined to urban elite of these city. जो मतलब मीडियम वेव के जो सिक्स ट्रांसमीटर थे, जो रेडियो लिसनिंग थी, वो क्या थे, वो जितने भी अर्बन एलाइट थे सिटीज़ के, मतलब जो काफ़ी बड़े थे, जो लोग थे, मतलब जो काफ़ी पैसे वाले थे या जो जाने पहचाने मशहूर लोग थे, उनके लिए था, वो उनके लिए कन्फाइंड था। फिर radio broadcasting assumed considerable importance with the outbreak of World War Second. मतलब जो रेडियो की ब्रॉडकास्टिंग हुई थी वर्ल्ड वॉर सेकेंड के टाइम पर, उस टाइम पर जो है रेडियो की पहचान और ज़्यादा बनी थी, क्योंकि जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड हुआ था तो लोग हर चीज़ को, हर खबर को वर्ड टू वर्ड जानना चाहते थे कि अब क्या हो रहा है, अब क्या हो रहा है, तो हर चीज़ उन्हें रेडियो के ज़रिए पता चल रही थी। तो in by 1939 the entire country was covered by a short wave service. तो 1939 से जितनी भी पूरी जो पूरा देश था वो शॉर्ट वेव सर्विस से जो है कवर्ड कर लिया गया था। अधिकतर सभी लोग शॉर्ट वेव से जुड़ गए थे, ट्रांसमीटर से जुड़ गए थे और लोग रेडियो से जुड़ चुके थे। हर किसी के घर में रेडियो था। And the programme structure underwent a change to meet a war time contingency. और एक प्रोग्राम बना दिया गया जिसके जो प्रोग्राम मतलब आता था वो सारी जानकारी, जितना भी वॉर टाइम चल रहा था उससे रिलेटेड सारी जानकारी लोगों को दे के जाता था। तो लोग एकदम कान लगा के रेडियो से बैठ जाते थे कि उस टाइम पे कि अब क्या होने वाला है या अब क्या हुआ है वॉर के टाइम पे, कितने लोग मर गए हैं या फिर अब क्या हो रहा है, जानकारी लेने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक रहते। तो ये जितना भी एंकरिंग और कमेंट्री वगैरह शुरू हुई थी उस टाइम पे, उस टाइम से उठनी ज़्यादा शुरू हुई थी।
During this period news and political commentaries were introduced. जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि उस टाइम से न्यूज़ और पॉलिटिकल कमेंट्रीज जो थी वो इंट्रोड्यूस की गई थी। And special broadcast were made for the people on the strategic north eastern and north western border. और जो स्पेशल ब्रॉडकास्ट किए जाते थे वो उन लोगों के लिए किए जाते थे या जो नॉर्थ ईस्टर्न और नॉर्थ वेस्टर्न बॉर्डर पर रहते थे। After independence, the broadcast scenario has dramatically changed with 198 broadcasting center, including 74 local radio stations covering more than 97.3% of the country's population. फिर इंडिपेंडेंस के बाद से जो ब्रॉडकास्ट का जो सिनेरियो था, जो मतलब जो दृश्य था, वो एकदम से ड्रामेटिकली चेंज हुआ, मतलब सडनली एकदम से चेंज हो गया। हमारे 198 ब्रॉडकास्टिंग सेंटर्स हो गए, जिसमें से 74 जो थे वो लोकल रेडियो स्टेशंस थे, जो कम से कम 97.3% मतलब हमारी टोटल पॉपुलेशन की 3% छोड़कर 97.3% या 97% कह लें कंट्री पॉपुलेशन को कवर करते थे। Presently it broadcast programs in a number of languages throughout the day. और अब ये जितने भी चैनल्स हैं हमारे, अब तो कम से कम आ, कहें तो बहुत ज़्यादा हो गए हैं पहले के मुकाबले। आ, कितने अब अब के टाइम में शायद 278 के करीब हमारे जो है रेडियो स्टेशंस हो गए हैं। तो जो सब लोकल रेडियो स्टेशंस भी मिला सकते हैं, जो काफ़ी सारे नंबर ऑफ़ लैंग्वेजेस में थ्रू आउट अ डे जानकारी लोगों तक पहुंचाते रहते हैं। The functions in All India Radio is unparalleled in sense that it is perhaps the only news organization which remain active round the clock and never sleeps. Means जो ऑल इंडिया रेडियो का है वो बाकी स्टेशन से काफ़ी अलग है। उसको पता है कि वो वो उसको पता है कि ए I R एक ऑलरेडी एक सिर्फ एक न्यूज़ स्टेशन है जहाँ पर हमें न्यूज़ जानने को मिलेंगी, वहाँ पे कोई हमें उस तरीके के 24 घंटे गाने सुनने को नहीं मिलेंगे। It's a news giving platform जो हमें एक से बढ़कर एक न्यूज़ देगा, सारी एक्टिव न्यूज़ देगा, तो एकदम रिमेन एक्टिव रहता है ए I R और हमेशा हमें 24 घंटे 24 आवर्स 24/7 वहाँ पर न्यूज़ एक्टिव मोड में मिल सकती है। The mostly the broadcasting centres are full fledged stations with a network of medium wave, short wave and F M transmission. और अब जो है जितने भी ब्रॉडकास्टिंग सेंटर्स हैं वो फुल फ्लेज स्टेशंस हैं जिनमें मीडियम वेव भी है, शॉर्ट वेव भी है और अब एफ एम ट्रांसमिशन भी होता है। एफ एम क्या है? जिसमें हम आ, गाने सुन पाते हैं, जो आपके घर में सुना होगा कि तरह तरह के रेडियो स्टेशन एफ एम सुन शुरू हो गए हैं, तो जैसे बिग बिग एफ एम है, रेडियो मिर्ची है, इस तरीके के एफ एम स्टेशन है जो आपको वेरियस म्यूज़िक से रूबरू कराते हैं। Besides the external services division of A I R is a link with different region of the world through its program is as many as 24 languages for about 72 hours a day. तो अब क्या है कि ए I R के अलावा जो डिफरेंट रीजन से जो पूरे वर्ल्ड के विदेश का जो मतलब भारत के साथ साथ विदेशों का भी जो प्रसारण हो रहा है, विदेशों में भी जो विदेशों की खबरें भी जो हम दे रहे हैं, तो वो क्या है ट्वेंटी फोर लैंग्वेजेस में सारे प्रोग्राम्स जो हैं जा रहे हैं for about seventy two hours a day. ठीक है, तो ये हमारा पूरा था रेडियो की हिस्ट्री कि रेडियो का विकास कैसे हुआ था, भारत में रेडियो कब शुरू हुआ था और अब दुनिया में रेडियो की क्या स्थिति है। अब हम जो अगली अपनी जो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी उसमें मैं आपको जितनी भी रेडियो स्टेशन है हमारे इंडिया के, उनकी क्या टैगलाइंस है, क्योंकि ugc net के एग्ज़ाम में मेनली रेडियो स्टेशंस के बारे में और उनकी टैगलाइन के बारे में ज़रूर पूछ लिया जाता है कभी-कभी मैचिंग के क्वेश्चंस में। तो वो क्वेश्चंस कहाँ से बनते हैं, कैसे बनते हैं, उनके बारे में मैं आपको अगली वीडियो में जानकारी दूंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और Subscribe ज़रूर करिए। Thank you.